हेलो दोस्तों, पुनितास फुट डायरी में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोग के साथ सेयर करूंगी बहुत ही टेश्टी आम का अचार की रेसिपी तो चलिए सुरू करते हैं आम का अचार बनाना तो दोस्तों यहां पर मैंने लिया है कटा हुआ आम इसे न मैंने मार्केट से ही कटा के लाया था क्योंकि इसमें जाली पड़ गई है न तो घर पे कट नहीं पाएगा आम को मैंने जब मार्केट से लाया था न तब ही धो लिया था अब इसे एक कपड़े पे फैला देंगे ताकि यह अच्छे से न सूख जाए तो दोस्तों आम को मैंने अच्छे से फैला दिया है अब इसे न ओवर नाइट के लिए छोड़ देंगे पंखे के नीचे सूखने के लिए तो दोस्तों आम अच्छी तरह से सूख गया है अब इसे इकठा करेंगे और एक थाले में उठा लेंगे झाले में उठाए आम को ना हम एक बड़े बरतन में ट्रांसफर करेंगे और इसमें डालेंगे नमक और हल्दी डालने के बाद इसे वापस अच्छी तरह से मिक्स करेंगे झाले में उएकि तरह सता में ट्रेंखे और हम एक बड़े और हम एक बड़े टाओे ऑले मुपी झाल झाल तो यहां पर हल्दी और नमक को मैंने आम में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अब इसे ना एक डब्बे में भरके दो से तीन दिन के लिए रखेंगे धूप में दोस्तों धूप में मैं इसलिए रख रही हूं जो आम में ना मोस्चर रहता है वो अच्छी तरह से निकल जाए कि इसे अच्छी तरह से लिए जाए हूआ है तो यहां पर दो से तीन दिन हो गया है अब मैं दिखाती हूँ इसमें से कितना पानी निकला हुआ है अब हम आम को एक छनी में निकाल देंगे और इसके नीचे एक बड़ा सा बरतन रखेंगे तो यह देखिए दोस्तो कितना आम में से पानी निकला हुआ यह पानी हम न फेकेंगे नहीं इसको हम यूज करेंगे अभी आगे वीडियो में बताएंगे कहां पर यूज करना है इसे दोस्तो हमारी मम्मी न अचार ऐसे ही बनाती है दो से तीन साल खराब नहीं होता है अचार मैं आज अपने मम्मी की रेसिपी आप लोग के साथ सेयर कर रही हूँ मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती है आम में से जो पानी निकला हुआ है अब इसे हम रखेंगे गैस पे और इसे इतना पकाएंगे कि ये थोड़ा सा रह जाए बस पक के और साथी में इसमें डाल देंगे हींग हींग दोस्तों ये ना एकदम ओरिजीनल वाला है पानी यहां पे जल के थोड़ा सा कम हो गया है अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे अच्छे सी दुग करेंगे जब तक पानी ठंडा हो रहा है ना तब तक हम अचार के लिए मसाले में является क्यूंट केंग है कि तो मीकें हैं कि मैंने यहाँ पर लिया है सूखी लाल मिर्च राई लहसुन को मैं पहले से ही छील लिया था जीरा धनिया सौंफ और मंग्रेल तो यहां पर लासुन राई मिर्ची को छोड़के बाकी एक-एक करके मसालों को हम भून लेंगे अब हम सबसे पहले भूनेंगे धनिया धनिया को हमें तब तक भूनना है जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंजना हो जाए हाँ ध्यान रखे कि इस स्टेज पर गैस का फ्लेम लो कर देना है नहीं तो न धनिया बहुत जल्दी से जल जाता है तो यहां पर धनिया का कलर आप लोग देख सकते हैं चेंज हो गया है अब इसे बड़ी थाली में हम ट्रांसफर करेंगे अब हम जीरा को भूनेंगे जीरे को हम चलाते हुए भूनेंगे नहीं तो न यह नीचे से पकड़ लेगा यहां पर जीरा भी भून चुका है अब इसे भी थाली में हम निकाल लेंगे और अब भूनेंगे मंगरेल और सौफ इन दोनों को हम साथ में ही भून लेंगे जाई भूने में हमुझे多व साथ में चालाते हैं जाई भूनेंगे, जाई परेभ ले हुए जाई नहीं है करी दोनासते हैं जाई डूने चालाते हैं तो ये भी भून चुका है इसे भी हम प्लेट में निकालेंगे और इन सब को ना हम अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे धनिया अच्छी तरह से ठंडा हो गया है अब इसे हम ना ग्राइंड कर लेंगे तो ये देखिए दोस्तो इस तरह से धनिया का ना हम फाइन पाउडर बना लेंगे अब हम जीरा का पाउडर बनाएंगे तो जीरा का भी पाउडर मैंने बना लिया है अब हम मंग्रेल और सौप का पाउडर बनाएंगे यहां पे मैंने मंग्रेल और सौप का पाउडर बना लिया है अब हम बनाएंगे राई का पाउडर तो राई का पाउडर बनाने के बाद हम मिर्ची को भी ग्राइंड करेंगे मिर्ची को हमें फाइन पेस्ट नहीं बनाना है उसको दरदरा ही रखना है तो यहां पे इस तरह से मैंने दरदरा मिर्ची का पाउडर बना लिया है अब इसे ठाली में ट्रांसफर करेंगे फाइनली दोस्तों हम डालेंगे लासुन को ग्रेंडिंग जार में इसका हमें ना फाइन पेस्ट नहीं बनाना है इसे भी दरदरा ही रखना है तो यह देखिए दोस्तों इस तरह से हमें लासुन रखना है तो दोस्तों मसाला यहां पे हो गया है रेडी अब हम इसे अचार में मिक्स करेंगे तो दोस्तों यह आम ना अच्छी तरह से सूग गया है अब इसे हम ना मसालों में मिक्स करेंगे जितने भी मसाले मैंने ग्राइंड किया था अब एक एक करके एक ही थाली में डाल के मिक्स कर लेंगे सबी मसाले को मैंने एक ही थाली में डाल दिया है अब इसे कल्ची से मिक्स करेंगे दोस्तों इसमें मिर्ची डाली हुना हाथ से मिलाएंगे तो ना हाथ में जलन होगी जलन होगी तो मसाले को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अब हम आम को एक बड़े बरतन में ट्रांसफर कर लेंगे मैंने बड़े बरतन में आम को इसलिए डाला क्योंकि अच्छे से यह मिल जाए अब इसमें डालेंगे दरदरा पिसा हुआ लासुन और जो मैंने आम का पानी पका के रखा था ना डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अगर आप इस तरह से आचार आम का बनाओगे दोस्तों न तो कभी खराब नहीं होता है लासुन और आम का पानी अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके मसाला डालेंगे इसे मिलाते जाएंगे दोस्तों आचार में हम हल्दी और नमक नहीं डालेंगे अल्रेडी मैंने पहले ही जब डब्बे में भर रही थी न तभी मिला के रखी थी तो यहां पर थोड़ा थोड़ा करके मसाला मैंने डाल दिया है अब इसमें डालेंगे राई का तेल तेल डालने के बाद इसे वापस अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मारी मिला प्यापस अच्छी टुड़ा थी तरह Conversे है प्यापस अच्छी तबढ़ा के राई पर दोड़ा झाल झाल तो दोस्तों अचार हमारा बन गया है अब इसमें डाल देंगे सिर्का का रस डालने से क्या होता है ना अचार का टेश्ट भी अच्छा लगता है और अचार खराब भी नहीं होता है यह मेरा सिर्का ना गाउं से मेरी मम्मी ने भीजा था झाल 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 अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें यह झाल झाल